दोस्तों बीवी का डर भला किसे नहीं होता, इसी डर के चलते पती अपने पत्नी से कई छोटी छोटी बादें छिपा लेते हैं, हलाके जरूरी नहीं है कि उनका यह जूट गलत इंटेंशन से ही बुला गया हो, कई बार पूरुष अपनी पत्नी को दुख नहीं पहुचाना चाहते हैं, जिसके चलते वो उनसे जूट बोल देते हैं, मतलब जुरत पढ़ने पर ये दोसरों को जूटा और खुद को सच्चा भी बना सकते हैं, चलिए, जानते हैं उन्हीं राश्यों के बारे में जो जूट बोलने में होते तो माहिर हैं, लेकिन दोसरों की भलाई के लिए बोलते हैं, दोस्तों, आपने तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, तो क्रिप आगर के सब्सक्राइब कर लेजें, और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेर भी करना, मितन राश्यों के लोगों का हर चीज के प्रती अलग नजरिया होता ह फिर बात, रिलेशन्शिप को लेकर ही क्यों न हो, दरसल जो दूसरों के लिए जूट होता है, इन्हें कई बार वही सच लगता है, जो कि इनके रिस्ते में कई बार लड़ाई जगड़े की वज़ा भी वनता है कुमराशी, कुमराशी के लड़के बड़े ही मतलबी मिजास के होते हैं, पार्टनर से अपना काम निकलवाने के लिए खामेशा जूट का सहारा लेते हैं, इतना ही नहीं, काम पुरा होने के बाद अपने रास्ते पर निकल लेते हैं, दरसल लड़ाई में इनके लिए सब क किसी को भी अपनी किसी बात का पूरा सच नहीं बताते हैं खलाकि अपने राज शिपाने के लिए कई बार पार्टनर से जूट बोल देते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि यह हर बार जूट बोलते हैं मेश राशी, मेश राशी के लोग वैसे तो जूट बोलने से बचते हैं और सच्च का सामना करने की इन में पूरी हिम्मत होती है लेकिन दूसरों की मदद या फिर किसी को मुसीबत से बचाने के लिए हमेशा जूट बोल जाते हैं लेकिन दूसरों के भलाई के लिए जूट बोलने का रिस्क भी आसानी से ले जाते हैं वरिसब राशी, वरिसब राशी स्वभाव से काफी वफ़ादार होते हैं और जूट बोलने से जितना हो सके बचने की कोशिश करते हैं मगर बहुत मजबूरी या पार्टनर की भलाई के लिए जूट का सहरा लही लेते हैं हलागे इनका जूट, दूसरों को पता भी चल जाता है लेकिन फिर भी ये दूसरों की खुशी के लिए इस रास्ते पर भी निकल पड़ते हैं तो दोस्तों कि आपके पार्टनर की भी राषु है, इस लिश्ट में शामिल, आप हमें जरूर बताना और रे भी बताना, यह हमने जो बातें बताई हैं, यह आपके पार्टनर से कितना मेल खाता है, वीडियो अच्छे लगी हो, जानकार यह अच्छे लिगी हो, तक अपने जाते जाते वीडियो को लाइक करते हो जाना आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद